हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guruji पे। आज हम आप लोगों के लिए मैथ यानी गणित के 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे दोस्तों, इसीलिए आप video के अंत तक बने रहिएगा। इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, देखिए जैसे कि प्रश्न दिया गया है, यदि किसी संख्या का तेईस प्रतिशत हम लोगों का छः सौ नब्बे है तो उस संख्या का बहत्तर प्रतिशत क्या होगा, और चार ऑप्शन दिया दोस्तों, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। और भी प्रश्न है, ये देखिए कह रहा है एक सौ साठ के कितने धनात्मक गुणनखंड है, और यहाँ पर चार ऑप्शन है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो इसी तरीके के प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे, इसलिए आप अंत तक बने रहिएगा। टोटल इस video में दस प्रश्न है, कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं, और ये पार्ट नंबर हम लोगों का तिरासी है, जिसने पार्ट बेरासी तक नहीं देखे हैं तो चैनल पे जाके video सेक्शन में देख लीजिए। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से क्या कह रहा और कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न को। इनमें से आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो SSC के एस्पायरेंट हो, bank, railway, CGL, LP technician, MTS, CHSL, CPO, SSC, GD, CISF, UKPSC, DSSB, CTET, IB, SSC stenographer, DRDO। यदि आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस, दरोगा, navy, Agniveer, GD, bank PO, clerk, group D, NTPC, RPF, army, SSB, ITBP, CRPF, या आप किसी और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो बिहार सचिवालय, Bihar police, UPSI, Delhi head constable, Rajasthan police, Haryana SSC, patwari, MP police, Rajasthan police, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की यह video सभी एग्जाम के लिए, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम है सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया दोस्तों, यहाँ पर हम लोगों के सामने कर रहा है, यदि किसी संख्या का तेईस प्रतिशत हम लोगों का छः सौ नब्बे है तो उस संख्या का बहत्तर प्रतिशत क्या होगा। video को पॉज कर लीजिए और ट्राई कीजिए दोस्तों कि क्या आपसे इस तरीके के प्रश्न बन पा रहे हैं कि नहीं बन पा रहे हैं। तो देखिए किसी संख्या का तो संख्या नहीं मालूम है तो संख्या क्या कर लेंगे दोस्तों, एक्स। एकदम निसंदेह हम लोग ऐसे प्रश्न को कैसे करते हैं वो तरीका बता लेते हैं कि संख्या यहाँ पर नहीं दिया है तो उसको मान लेंगे एक्स। तो कह रहा है एक्स, तो एक्स कर लिया, का का मतलब होता है गुना, और कितना प्रतिशत दिया है तो तेईस प्रतिशत, तो तेईस अब बट्टा में क्या हो जाएगा दोस्तों, सौ हो जाएगा। और कितना हम लोगों का छः सौ नब्बे है तो छः सौ नब्बे लिख दिए। देखते ही देखते इस तरीके के प्रश्न आप कर लेंगे दोस्तों। क्या तरीका, देखिए यहाँ से कटेगा कि तेईस से कट जाएगा, तेईस दिया क्या होता है, तेईस दिया हम लोगों का क्या होता है दोस्तों, उनहत्तर होता है। तो ठीक है सर, ई कट गया, तो यहाँ पर एक जी, एक जीरो इधर लगा दीजिए, यहाँ पर ऐसे कटा लीजिए। ठीक है सर, वो जीरो यहाँ पर उठा के लगा दीजिए दोस्तों, और इस जीरो को यहाँ से हटा दीजिए। उसके बाद गुना करेंगे तो x बराबर हम लोगों का संख्या निकल जाएगा दोस्तों कितना, तो तीन हजार संख्या निकल गया। तो ठीक है सर, ये बात समझ गए। तो कह रहा है उस संख्या का आपसे क्या कहा दोस्तों कि उस संख्या का बहत्तर प्रतिशत क्या होगा, तो इस संख्या का आप क्या करेंगे, बहत्तर प्रतिशत निकाल देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर निकाल देते हैं दोस्तों कि यहाँ पर लिख देते हैं बहत्तर, अब बट्टा में क्या कर देंगे दोस्तों, सौ लिख देंगे। बस यही काम करना था क्योंकि बहत्तर प्रतिशत का था। बस इसी को आप सॉल्व कर देंगे दोस्तों, आपका आंसर निकल जाएगा। कैसे, ये देखिए एक जीरो यहाँ से कट जाएगा दोस्तों, उसी प्रकार से एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यहाँ भी एक जीरो और एक जीरो कट जाएगा। तो बहत्तर गुना आप तीस कर देंगे दोस्तों तो एक्स बराबर आपका आंसर निकल जाएगा। क्या आंसर निकल जाएगा, ये देखिए हम लोगों का आंसर निकल जाएगा दोस्तों कि एक्स बराबर हम लोगों का क्या हो जाएगा सर, तो बहत्तर गुना तीस करेंगे तो आ, तीन दूना क्या हो जाएगा छः, तो यहाँ पर लिख देते हैं दोस्तों छः और इधर हो जाएगा जीरो और उसके बाद सात तिया क्या हो जाएगा इक्कीस। तो इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का इक्कीस सौ साठ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे किस तरीके का प्रश्न आए तो कैसे करेंगे। बस रटना नहीं है बल्कि समझना है किसी संख्या का, तो संख्या एक्स का तेईस प्रतिशत तेईस बटे एक सौ और यहाँ छः सौ नब्बे छः सौ नब्बे, तो सीधा सीधी कट गया तो तेईस तिया और जीरो इधर दिए वहाँ ऊपर लिख दिया और गुना कर दिया, क्रॉसिंग गुना। यहाँ पर क्या हुआ है दोस्तों, इधर से क्रॉस गुना तो एक सौ गुना तीस, क्योंकि इसके नीचे कुछ नहीं रहता है तो क्या रहता है एक रहता है, इसीलिए इस तरीके से करने के बाद यहाँ पर हम लोगों का तीन हज़ार आया था। बहुत सारा स्टूडेंट कंफ्यूजन कर जाते हैं कि वो तीन हज़ार कहाँ से आया, तो बता दिए। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दूसरा नंबर क्वेश्चन अभी हाल ही के एग्जाम में पूछा गया था कि चौदह भुजा वाले एक बहुभुज के सभी आंतरिक कोणों के माप के योग की गणना कीजिए। तो यहाँ पर हम लोगों का क्या होगा, यानी कि अगर आपके आंतरिक कोणों का पूछा जाए दोस्तों कि योग क्या होगा, तो इस तरीके के प्रश्न बनाने का क्या सूत्र है, यानी कि सभी क्या पूछ रहा है, सभी आंतरिक कोणों के मापों का योग ज्ञात कीजिए। कभी भी इस तरीके के प्रश्न आए तो यानी कि आंतरिक कोणों का हम लोग निकालने का सूत्र क्या होता है, ये देखिए आपको बता देते हैं दोस्तों। यहाँ पर एक फॉर्मूला लिखेंगे, यानी कि आंतरिक, यहाँ पर क्या लिख लेंगे कि हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों आंतरिक, तो यहाँ पर लिख लीजिए कि आंतरिक, यहाँ पे लिख लीजिए दोस्तों कि आंतरिक कोणों का माप, आंतरिक, और यहाँ पे क्या लिखेंगे कोणों का माप निकालने का सूत्र, यानी कि क्या है दोस्तों आंतरिक कोणों का मापों का योग। ये देखिए तो यहाँ पे कर लीजिएगा दोस्तों मापों का योग, एक ही सूत्र है हम लोगों का, बस वही सूत्र आप लगाएंगे और निकल जाएगा। क्या सूत्र है, ये देखिए यहाँ पर सूत्र लिख देते हैं दोस्तों एन इंटू, और हम लोगों का क्या होता है दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर कर लेंगे दोस्तों कि अच्छा ऐसे करेंगे, ये देखिए कि 180 ऐसे कर लिए दोस्तों कि 180 और इंटू में एन माइनस क्या करेंगे दोस्तों टू कर देंगे, बस आपका प्रश्न क्या हो जाएगा सॉल्व हो जाएगा। बस यही एक फार्मूला है, बस इसी फार्मूला बैठा दीजिए, आपका प्रश्न क्या हो जाएगा दोस्तों सॉल्व हो जाएगा। तो हम कर लेते हैं जैसे जैसे कहा है दोस्तों वैसे वैसे करना, बस रटना नहीं है बल्कि इस तरीके के प्रश्न को क्या समझना है कि आंतरिक कोणों का क्या कहा है हम लोगों के सामने कि सर आंतरिक कोणों का हम लोगों का योग निकालना है, तो ठीक है सर आंतरिक कोणों का योग निकालना है तो निकाल दीजिए। इसमें क्या करेंगे गुना कर देंगे, तो जैसे ही गुना करेंगे क्या क्या बैठाएंगे, तो एन भुजा है चौदह, तो यहाँ पे कर लीजिए एक सौ अस्सी ब्रैकेट और एन के जगह क्या कर देंगे चौदह माइनस क्या करेंगे दोस्तों दो। एन के जगह मतलब भुजा, एन का मतलब ही यहाँ क्या होता है दोस्तों, एक बात बता देना चाहते हैं, एन का मतलब ही होता है भुजा, जितना भुजा रहेगा वो एन ही लिखा हुआ है। तो ठीक है सर समझ गए। तो एक सौ यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका, क्या निकल जाएगा दोस्तों, आंसर निकल जाएगा कि एक सौ अस्सी गुना क्या करेंगे दोस्तों हम लोग चौदह में दो जाएगा तो आपका कितना हो जाएगा, तो सर चौदह में दो घटेगा तो हम लोगों का हो जाएगा बारह। तो ठीक है सर इसी को आप गुना कर दीजिए, इसमें दिक्कत क्या है, जैसे ही गुना करने बैठिएगा तो आपका कितना आंसर निकल जाएगा दोस्तों, हम लोग इसको कर लीजिएगा तो इक्कीस सौ क्या आ जाएगा दोस्तों हम लोगों का साठ, यहाँ पर आंसर क्या निकल जाएगा इक्कीस सौ क्या हो जाएगा दोस्तों साठ। तो इस जगह लिख दीजिए, यहाँ पर लिख दीजिए इक्कीस और क्या लिख दीजिए साठ लिख दीजिए। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे कि इस तरीके के प्रश्न आए तो कैसे करेंगे, यानी कि भुजा आंतरिक कोणों का कभी भी मापों का योग पूछा जाए तो एक सौ अस्सी इंटू एन माइनस टू लगा दीजिएगा, आपका आंसर निकल जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए हम लोगों के सामने दिया गया है तीसरा नंबर। ये देखिए कैसे डराने का प्रयास कर रहा है कि चार का स्क्वायर, उसके बाद लिखा है दोस्तों हम लोगों का तीन का स्क्वायर, छः का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर, सात। अब इसी को करने के लिए बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पर क्या करेंगे कि सर स्क्वायर ऐसे लिखेंगे कि चार का स्क्वायर क्या कहेंगे कि सोलह होगा, तीन का स्क्वायर क्या लिखेंगे नौ लिखेंगे, छः का स्क्वायर क्या करेंगे दोस्तों छत्तीस लिखेंगे, और यहाँ पर पाँच का स्क्वायर का क्या करेंगे पच्चीस करेंगे, आठ का स्क्वायर क्या करेंगे चौंसठ, और यहाँ पर माइनस सात का स्क्वायर क्या करेंगे दोस्तों उनचास। अब इसको एक जगह जोड़ेंगे फिर एक जगह घटाएंगे, इस तरीके से बहुत समय हो जाएगा दोस्तों। तब कैसे करेंगे सर वो बात बता दीजिए आप। ये देखिए हम यहाँ पर एक तरीका लगा देते हैं दोस्तों कि क्या तरीका लगेगा। ये देखिए कि यहाँ पर हम लोगों का फॉर्मूला क्या होता है, आप ये बात को जान चुके हैं कि ए स्क्वायर और माइनस क्या दोस्तों बी स्क्वायर बराबर फॉर्मूला क्या होता है, तो ए प्लस बी। आप ये जानते हैं कि ए प्लस बी और इंटू क्या होता है दोस्तों ए माइनस क्या होता है बी होता है। तो ये बात आप जानते हैं कि ए माइनस क्या होता है बी होता है, यानी A square minus B square formula क्या होता है दोस्तों ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी। तो वही तो है A square minus B square, यहाँ प्लस प्लस है तो A square minus B square, A square minus B square, तो इस तरीके से लिखा है। तो बस आप सॉल्व कर दीजिए दोस्तों, आपका आंसर निकल जाएगा। ये देखिए कैसे लिखेंगे, यानी सूत्र होता है A square minus B square A plus B into A minus B, तो यहाँ पर वैसे ही लिखेंगे। ये देखिए कि चार आप प्लस क्या कर देंगे दोस्तों तीन कर देंगे, एक बार क्या करेंगे चार माइनस तीन कर देंगे तो निकल गया एक बार ए प्लस, क्योंकि यहाँ देखिए ए स्क्वायर है और माइनस क्या है दोस्तों बी स्क्वायर, तो बीच में हम लोगों का हो गया, अब बीच में प्लस है तो आप क्या कर देंगे दोस्तों यहाँ पर प्लस दे देंगे। फिर देखिए A square minus B square, तो यहाँ पर कर दिए दोस्तों जैसे जैसे कहाँ है वैसे वैसे छः और प्लस क्या कर देंगे दोस्तों पाँच का पाँच कर देंगे, एक बार फिर करेंगे छः और माइनस क्या कर देंगे दोस्तों पाँच कर देंगे, ये हो गया। उसके बाद बीच में प्लस है तो प्लस दे दीजिए। उसके बाद देखिए ए स्क्वायर तो यानी कि आठ प्लस क्या दोस्तों हम लोगों का सात का सात हो जाएगा, तो ब्रैकेट में एक बार हो जाएगा आठ और माइनस क्या दोस्तों सात। बस यही बात आपको समझना था कि A square minus B square दिया है सर, सब जगह देखिए A square minus B square, यहाँ भी ए स्क्वायर माइनस, आप बचपन में पढ़ चुके हैं A square minus A plus B into क्या होता है दोस्तों ए माइनस बी, तो यहाँ पर गुना होता है इस जगह, इसीलिए हम लोग देखिए बीच में कुछ नहीं लिखा जाता है तो गुना, यहाँ सूत्र में प्लस है तो प्लस, बस इसी को आप सॉल्व कर दिए, आपका आंसर हो गया। ये देखिए अब चार तीन क्या हो जाएगा सात, इस तरीके से आपको करना था। अगर उस तरीके से जोड़ेंगे घटाएंगे तो बहुत समय लग जाएगा। एक प्लस का प्लस छः पाँच क्या हो जाएगा ग्यारह, यहाँ पर हो जाएगा एक प्लस का प्लस इधर हो जाएगा दोस्तों आठ सात क्या हो जाएगा पंद्रह गुना क्या हो जाएगा एक, बस इसको कर दीजिए तो ये हो जाएगा सर सात प्लस का प्लस ग्यारह एक क्या हो जाएगा ग्यारह और प्लस पंद्रह एक क्या हो जाएगा पंद्रह, तो ग्यारह सात अट्ठारह पंद्रह जोड़ देंगे दोस्तों तो आपका आंसर निकल जाएगा, कितना निकल जाएगा सर तैंतीस निकल जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे कि इस तरीके के प्रश्न आप कैसे करेंगे। वहां पर बस यही याद रखना था कि A square minus B square का फॉर्मूला लगाने के बाद इस प्रश्न का आंसर निकलेगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने क्या कर रहा है, ये देखिए कह रहा है कि दो अंकों की सबसे छोटी पूर्ण घन क्या है। तो दो अंकों वाला सबसे छोटा, अगर यहाँ पर देखा जाए दोस्तों कि दो अंकों, एक बात लिखेंगे कि दो अंकों की, यहाँ पर लिख देंगे दोस्तों दो अंकों की आ, सबसे यहाँ पर लिख देंगे कि सबसे छोटी घन, तो लिख लीजिए दोस्तों छोटी घन हम लोगों का क्या है, दो अंकों की सबसे छोटी घन कौन होगा, तो देखिए कौन हो जाएगा, अगर दो अंकों का सबसे छोटा यहाँ से होता है दोस्तों ग्यारह से लेकर हम लोगों का शुरू होता है और कहाँ तक चलता है दो अंक वाला संख्या निन्यानवे, तो वही कह रहा है छोटी घन, तो घन की बात किया जाए तो कौन हम लोगों का दो अंकों का सबसे छोटा घन क्या हो जाएगा दोस्तों, तो सत्ताईस हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। ये प्रश्न एकदम पूछा गया था दोस्तों, लेकिन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि दो अंकों की सबसे छोटी घन पूछा जाए तो हम लोगों का आंसर क्या हो जाएगा सत्ताईस, क्योंकि सत्ताईस से नीचे ऐसा कोई नहीं है जो कि हम लोगों का घन है। जैसे कि आप देखिए बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इस तरीके से जाइए, कोई घन, घन का मतलब क्या कि ऐसे संख्या जो तीन बार गुना करने पर हो जाती है, इस किसका घन है दोस्तों तीन का। इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का सत्ताईस हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है एक वस्तु पर पंद्रह प्रतिशत की छूट की पेशकश की गई और एक प्रोमो कोड लागू करके ग्राहक दस प्रतिशत नगद जो है वापस जीता, तो उसको मिली प्रभावी छूट क्या है। तो देखिए हम लोगों का एक सूत्र लगाएंगे दोस्तों, क्या सूत्र लगाएंगे ये देखिए कि छूट बराबर यहाँ पर लिख देते हैं दोस्तों सूत्र हम लोगों का कि छूट बराबर हम लोगों का सूत्र क्या होता है, ये देखिए यहाँ पर अच्छा से लिख देते हैं दोस्तों, अच्छा से नहीं लिखा रहा है, ये देखिए यहाँ पे लिख देते हैं कि छूट, यहाँ पे क्या कर लिखना हम लोगों को, छूट लिखना है। तो ठीक है सर, इस तरीके से छूट लिख देते हैं कि छूट बराबर सूत्र क्या होता है दोस्तों, ये बात हमेशा याद रखिए, ए प्लस बी माइनस यहाँ पर कर देंगे दोस्तों ए गुना बी बटा में क्या कर देंगे दोस्तों सौ कर देंगे। यानी छूट बराबर सूत्र क्या होता है, A plus B minus A गुना बी और क्या दोस्तों सौ, बस इसी पे आप बैठा दीजिए दोस्तों, ये देखिए आपका प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ पर पच्चीस और प्लस क्या कर देंगे दोस्तों हम लोगों का दस कर देंगे और माइनस का माइनस इधर कर देंगे, यहाँ पर पच्चीस और गुना में क्या कर देंगे दोस्तों दस कर देंगे। तो ठीक है सर, अब बट्टा में क्या कर देंगे दोस्तों सौ कर देंगे, बस आपका आंसर निकल जाएगा। बस यही एक तरीका आपको समझना है, रटना नहीं है कि सर छूट बराबर सूत्र क्या होता है, A plus B minus A गुना बी बटे, इसी बैठा दिए, बस आपका प्रश्न सॉल्व हो चुका है। तो इस तरीके से मत कीजिए, आप एक जीरो और एक जीरो कटा लीजिए। ठीक है सर, तो आ, कितना हो जाएगा दोस्तों, आप पैंतीस हो जाएगा, जोड़ लेंगे तो पैंतीस हो जाएगा और माइनस का माइनस, ये देखिए पच्चीस में एक अंक के बाद दशमलव होगा दोस्तों, तो दो पॉइंट क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अरे काहे नहीं आप समझ रहे हैं कि आप पच्चीस में दस है तो इसको कटाएंगे काहे, जीरो दे दिए क्योंकि सब पॉइंट में है, तो बस आपका आंसर निकल जाएगा। जैसे ही आंसर निकालेंगे दोस्तों तो हम लोगों का कितना आंसर हो जाएगा, तो आ घटा दीजिए सर कि अढ़ाई जैसे ही पैंतीस में घटेगा तो हम लोगों का कितना हो जाएगा, देखिए ना कौन हो जाएगा, तो बत्तीस पॉइंट पाँच, क्योंकि बत्तीस में एक जोड़ देंगे तैंतीस, हाँ तो बिल्कुल सर हम लोगों का निकल गया। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत, ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बस आप तरीका को समझ लीजिए, आप रटने का प्रयास नहीं कीजिए कि छूट बराबर सूत्र होता है ए प्लस बी माइनस ए गुना बी बट्टे में क्या दोस्तों एक सौ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन छठा नंबर हम लोगों के सामने, ये देखिए कह रहा है कि यदि x वाला लगाया है सूत्र दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है कि चार एक्स, तो ठीक है सर यहाँ पर लिख लेते हैं चार एक्स और माइनस क्या लिखा है तीन, तो ठीक है यहाँ पर लिख दिए। उसके बाद ये देखिए आगे में माइनस है तो माइनस जैसे हटेगा तो इस पे चल जाएगा दोस्तों टू एक्स और माइनस क्या हो जाएगा वन। ये बात को समझिए क्योंकि यहाँ ब्रैकेट के आगे माइनस है तो माइनस, क्योंकि ब्रैकेट तो दोनों संख्या में तो हटेगा तो क्या हो जाएगा माइनस दो और प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस वन, इसीलिए यहाँ पर माइनस लगा दिया। आप बात को समझिए कि सर इसको तो आप हूबहू उतार दिए, यानी ई उतर गया और इसके आगे माइनस है तो माइनस टू एक्स अब प्लस माइनस माइनस वन हो जाएगा, तो ठीक है। अब बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का चार हो जाएगा, तो चार लिख दिया। अब ये देखिए इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। इसको बनाने के लिए आपको क्या करना, तो ये देखिए चार में दो जाएगा तो क्या हो जाएगा हम लोगों का टू एक्स हो जाएगा, तीन एक क्या हो जाएगा दोस्तों चार। अरे प्लस ये दोनों अंक वाला एक साथ काम कर रहे हैं कि तीन माइनस तीन और माइनस एक क्या होगा तो माइनस चार, और चार एक्स में से टू एक्स घटेगा तो टू एक्स, तो ठीक है सर यहाँ तक तो समझ गए। अब बराबर इधर क्या हो जाएगा चार, तो ई चार को उस पार ले जाइए, कहाँ ले जाएंगे दोस्तों उस पार, तो टू एक्स।
यहाँ पर कर लेते हैं दोस्तों टू एक्स बराबर हो जाएगा ई चार, और ई उधर से आएगा तो चार, तो टू एक्स बराबर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों आठ हो जाएगा। तो इसी को कटा देंगे तो एक्स बराबर हम लोगों का कितना निकल जाएगा दोस्तों चार निकल जाएगा। तो निसंदेह देखिए दो से डायरेक्ट कटा दीजिए, दो चुके आठ। अब कहानी क्या करेंगे कि बट्टा करेंगे फिर कटाएंगे, उतना समय है क्या नहीं सर, तो एक्स बराबर क्या लिख देंगे निसंदेह चार लिख देंगे। तो इस प्रश्न का आंसर क्या निकल जाएगा दोस्तों हम लोगों का चार निकल जाएगा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे कि इस तरीके के प्रश्न आए तो कैसे करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने दिया गया, ये देखिए कैसे डराने का प्रयास कर रहा है, बहुत सारा स्टूडेंट स्किप कर देते हैं कि पी क्यू आर किसी कार्य को 20 दिनों में कर सकता है, पी अकेले किसी कार्य को 40 दिनों में पूरा कर सकते हैं, क्यू अकेले उस कार्य को, तो कह रहा है कि आर कितने दिनों में पूरा करेंगे। तो ठीक है आर से करवा लेते हैं। ये देखिए सबसे पहले हम लोगों का P है तो यहाँ पर लिख लीजिए दोस्तों P प्लस क्या है हम लोगों का Q प्लस क्या है दोस्तों R। तो किसी काम को कितने दिनों में कर सकता है तो 20 दिनों में कर सकता है। उसके बाद लिखा है कि P अकेले, तो ठीक है सर P से करवा देते हैं। तो P अकेले उस काम को 40 दिनों में कर रहा है। उसके बाद हम लोगों का क्या लिखा है दोस्तों कि Q अकेले, तो ठीक है सर Q अकेले उस कार्य को कितने दिनों में कर रहा है तो 60 दिनों में कर रहा है। तो यहाँ पे कर लीजिए दोस्तों 60 दिनों में। और तीनों संख्या का आप क्या करेंगे दोस्तों एलसीएम ले लेंगे। जैसे ही तीनों संख्या का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा हम लोगों का 100। यहाँ पर क्या लिखेंगे दोस्तों ये बात सब चीज मेंशन कर देंगे कि आप क्या लिखने वाले हैं तो एलसीएम लिखने वाले हैं। तो एलसीएम लिखने वाले हैं तो एलसीएम कितना हो जाएगा हम लोगों का 120। आप कैसे 120 लिखे तो आप ऐसे ले लेंगे कि 20 इधर लिख देंगे 40 इधर क्या लिख देंगे दोस्तों 60। आप बैठ जाइए एलसीएम लेने के लिए तो देखिए आपका एलसीएम निकल जाएगा। आप जानते हैं एलसीएम लेना, अब हम क्या एलसीएम लेंगे, आ, आप हमको शर्मिंदा मत कीजिए। तो अगला क्वेश्चन आइए यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसे इसको आग, आगे करेंगे तो ये देखिए कि इसका क्षमता अब यहाँ पर क्या निकलेगा, इसका क्षमता निकल जाएगा। इस जगह पे क्या लिखेंगे दोस्तों क्षमता, तो क्षमता जैसे लिखेंगे तो 20 से क्या बार में कटेगा। यहाँ पे एलसीएम देखो क्षमता जो लिखाएगा ई जो 20 है उससे 120 में भागा देंगे तो 20 पंचे सौ बीस छक बीस से, तो छः बार में यानी क्षमता निकाल रहे हैं दोस्तों। इस जगह पर हम लोग क्या निकाल रहे हैं उसका क्षमता निकाल रहे हैं। तो इस जगह इसका क्षमता निकल गया। इसका क्षमता देखिए दोस्तों निकालेंगे तो कितना निकल जाएगा तो 40 तिया 120 निकल गया। जैसे इसका क्षमता निकालेंगे दोस्तों तो हम लोगों का कितना निकल लेगा साठ दूना एक सौ बीस। तो ठीक है सर, तो कह रहा है ये देखिए आर यहाँ पर क्या पूछा है दोस्तों कि आर अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा। तो ये देखिए हम लोगों का आर निकल जाएगा दोस्तों कि P का दिया है Q का दिया है दोनों का दिया है तो आर यहाँ से निकल जाएगा, क्योंकि ये देखिए P जो है तीन दिन लिया है Q दो दिन लिया तो आर नहीं निकल जाएगा तीन दो पाँच, क्योंकि P और Q घटा देंगे P Q R में से तो आपका निकल जाएगा क्या, ये देखिए अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो एक बात आपको बता देते हैं, ये देखिए Q के जगह आप क्या बैठाएंगे दोस्तों यहीं पे कर देते हैं, ये देखिए दो बैठाइएगा और पी के जगह आप क्या बैठाएंगे, अच्छा पी क्यू के जगह दो और आप पी के जगह क्या बैठाएंगे दोस्तों तीन। ये देखिए यहाँ पर कर देंगे, आप बीच में प्लस है तो प्लस कर देंगे और यहाँ पर आर का आर, तो तीन दो पाँच, तो पाँच उधर छः में घटेगा तो आर का मान क्या निकल जाएगा दोस्तों, एक निकल जाएगा। आप बात को काहे नहीं समझ रहे हैं कि सर पी का दिया है तीन, क्यू का दिया है दो, तो यहाँ पर पी क्यू आर है तो पी के जगह आप बैठा दीजिएगा कितना, तो तीन और क्यू के जगह दो और आर के जगह आर, क्योंकि आर से करवाना है तो तीन दो पाँच हुआ तो पाँच उधर जाके अंक वाला में घट जाएगा तो आर का मान निकल जाएगा एक। इसीलिए एक से जब इसमें भागा दे देंगे दोस्तों तो हम लोगों का 120 दिन होगा। इस प्रश्न का आंसर क्या निकल जाएगा दोस्तों, 120 दिन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे, आप रटे नहीं होंगे कि इस तरीके के प्रश्न आए तो कैसे करेंगे, बस तरीका को समझ लेना था। बढ़ते हैं दोस्तों अगले, इस प्रश्न का आंसर क्या निकल जाएगा, 120 दिन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पी क्यू आर, पी के जगह बैठा दिए, क्यू के जगह, तो आर का मान अपने निकल जाएगा, एक दिन एक दिन से करवा लिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने दिया गया है, करें यदि एक बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है, यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है तो बेलन की त्रिज्या क्या है। तो देखिए बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लोगों का क्या होता है दोस्तों, अगर देखा जाए कि बेलन का पार्श्व यानी कि पार्श्व का मतलब बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लोगों का क्या होता है दोस्तों, तो आप जानते हैं कि टू पाई आर एच होता है। क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ये बात आपको याद रखना होगा कि बेलन का हम लोगों का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल सूत्र क्या होता है, टू पाई आर एच। तो दिया हुआ है, ये देखिए ऐसे करेंगे, यानी कि यहाँ पर लिख लेंगे दोस्तों, ये देखिए इधर से लिखते हैं कि बेलन, बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये लिख लेते हैं दोस्तों बेलन का पार्श्व, उसके बाद हम लोगों का हो जाएगा पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो ऐसे लिख देते हैं, थोड़ा सा लिखना पड़ेगा दोस्तों, नहीं तो फिर आपसे नहीं बनेगा। क्या यहाँ पर कितना दिया हम लोगों का, 400 क्या लिखा है दोस्तों, 40 लिखा है, तो ठीक है सर 440 लिख दिए। तो देखिए बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लोगों का यानी कि क्या सूत्र होता है दोस्तों, तो टू पाई आर एच। तो ऐसे लिख लेते हैं कि यहाँ पर हो जाएगा सर हम लोगों का टू, उसके बाद पाई, उसके बाद आर और क्या होता है दोस्तों, एच होता है। ठीक है सर। तो और इधर दिया हम लोगों का 400 क्या दिया है, 40 दिया। ये देखिए ना, आप निसंदेह कर लेंगे, आप घबराइए नहीं कि ऐसे प्रश्न हम कैसे करेंगे सर। ये देखिए टू का टू लिख देंगे, पाई के जगह क्या करेंगे दोस्तों, बाईस बटा सात कर देंगे। ठीक है सर। गुना एच के जगह हम लोगों के आर तो निकालना ही है, और एच के जगह क्या दिया है, दस दिया है। ये देखिए ना ऊंचाई दस सेंटीमीटर, तो दस लिख दिए, अब बराबर इधर हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का चार सौ क्या हो जाएगा, चालीस। इसी को आप सॉल्व कर देंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा दोस्तों। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे तो ये देखिए आपको बताते हैं कि यहाँ पर बाईस दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखिए निसंदेह आप कटा लेते कि सर बाईस दूना चवालीस, यहाँ पर जैसे करेंगे ये देखिए बाईस दूना क्या हो जाएगा, ये दोनों कटा देंगे तो बाईस दूना चवालीस, तो ये चवालीस कट गया। ये देखते चलिए बाईस दूना चवालीस से चवालीस कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ऊपर में आर रहा तो आर का मान निसंदेह निकल गया, हम लोगों का क्या निकल जाएगा दोस्तों, सात सेंटीमीटर इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। अरे डायरेक्ट सीधा सीधी कट गया, बाईस दूना चवालीस और उधर भी चवालीस कट गया, एक जीरो था एक जीरो कट गया, ऊपर में आर है तो क्रॉसिंग गुना होगा तो आर बराबर आंसर क्या निकल जाएगा दोस्तों, हम लोगों का सात हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए हम लोगों के सामने दिया गया नौवां नंबर क्वेश्चन। ये देखिए ये भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट, बहुत सारा स्टूडेंट इस प्रश्न का आंसर स्किप करेंगे। करें 160 के धनात्मक गुणनखंड कितने हैं, आखिर 160 के कितने धनात्मक गुणनखंड है। कहने का मतलब है दोस्तों कि 160 को ऐसा कौन कौन संख्या है जो उसको काटेगा। जैसे एक तो काटबे करेगा, दो तो काटबे करेगा, उसके बाद तीन काटेगा क्या, नहीं सर तीन नहीं काटेगा, चार काटबे करेगा, पांच काटबे करेगा, छः, इस तरह से आपको खोजना है कि इसका टोटल कितना गुणनखंड है, यानी धनात्मक गुणनखंड। तो देखिए ऐसे करेंगे तो हम लोगों का सुबह हो जाएगा सर, बना भी नहीं पाएंगे। तो कैसे करेंगे ये देखिए तरीका बताते हैं, सबसे शॉर्ट और सबसे सरल। आप कभी भी प्रश्न को प्रश्न को मत समझिए, बस कि प्रश्न के तरीका को समझना होता है। देखिए 160 जैसे है तो 160 को क्या करेंगे दोस्तों, अभाज्य गुणनखंड इस तरीके से, तो दो से करेंगे तो हो जाएगा सर हम लोगों का 80 दूना 160, दो से करेंगे तो क्या हो जाएगा 40, दो से करेंगे तो हम लोगों का क्या हो जाएगा 20, दो से करेंगे तो हम लोगों का हो जाएगा 10, और दो से कर देंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा 5। बस इतना ही करना था, अब कुछ नहीं, बस इतना ही कहानी आप कर देते हैं तो आपका आंसर निकल जाएगा। कैसे, देखिए गुणनखंड कभी भी मान के चलिए कल 160 है, कल 120 रहेगा, 140 हो सकता है, कल 3260 कुछ भी आ सकता है धनात्मक गुणनखंड निकालने के लिए। तो देखिए कितने बार दो आया, तो सर दो हम लोगों का आया पांच बार, तो दो पर पावर पांच हो जाएगा, क्योंकि दो जितने बार है उतने बार लिखा जाएगा, और पांच हम लोगों का क्या बार आया दोस्तों, एक बार, तो एक। अब देखिए धनात्मक गुणनखंड इतना दूर तो हम समझ गए सर, लेकिन इसी जगह मेन पॉइंट है समझना, जो इसी जगह मेन पॉइंट है क्या, धनात्मक गुणनखंड कभी भी निकालना रहे तो ये जो पावर है तो पावर में एक जोड़ दीजिए, तो पांच पावर है तो पांच में क्या करेंगे दोस्तों, एक जोड़ देंगे, अब ब्रैकेट में ले लेंगे। ई पावर, ई देखिए पांच पर पावर कितना है दोस्तों, एक है, तो एक में अपने से जितना भी संख्या रहेगा सब में, यानी पावर वाला में एक जोड़ देते हैं, कुछ भी पावर रहेगा उसमें एक जोड़ दीजिए और गुना कर दिए तो बस आंसर निकल गया। ये देखिए पाँच एक छः, यहाँ पे हो जाएगा दो, तो छः दूना क्या हो जाएगा बारह हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या निकल जाएगा बारह, ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। बहुत सारा स्टूडेंट इस प्रश्न को स्किप कर देते हैं और किसी को तो तरीका ही नहीं मालूम, तो कोई ए टिक कर रहा है तो कोई बी कर रहा है तो कोई सी तो कोई डी, इस तरीके से कर रहा है। एक बार आप समझ लीजिए कि पावर में क्या करते हैं, एक जोड़ दे, पावर सम विषम कुछ भी रहे, यहाँ जैसे पाँच था पाँच में एक जोड़ दिए, इसी प्रकार एक है तो एक में क्या करेंगे एक जोड़ देंगे, आपका आंसर निकल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दसवां नंबर क्वेश्चन किस तरीके से डराने का प्रयास किया, लेकिन डरेंगे नहीं, कैसे करेंगे तरीका देखिए। सबसे देखिए जैसे दिया गया दोस्तों दसवां नंबर क्वेश्चन, बहुत सारा स्टूडेंट गलती करेंगे, नहीं विश्वास एक बार आप ट्राई कर लीजिए। कर रहा है दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से तुलना में 50% और 90% कम है, ठीक है। और कह रहा है कि दूसरी संख्या को पहली संख्या बराबर करने के लिए कितने प्रतिशत बढ़ाना होगा, तो यहाँ पर गलती यही होगा कि नीचे किसको लिखेंगे यही सबसे बड़ा फेरा करेगा। ये देखिए यहाँ पर जैसे एक संख्या एक लिख लिए, एक दूसरा संख्या लिख लिया और एक तीसरा संख्या, यानी कि बोला है कि तीसरी संख्या, तो यहाँ पर ऐसे लिख लेंगे। और तीसरी संख्या को क्या करेंगे दोस्तों, सौ मान लेंगे। ये देखिए सौ मान लिए, उसके बाद ई कितना कम है तो नब्बे कम है, तो यानी कि ई नब्बे प्रतिशत कम है तो कितना हो जाएगा दोस्तों, यानी कि करा कि उससे हम लोगों का कितना प्रतिशत कम है, तो 90 प्रतिशत हम लोगों का क्या है दोस्तों कम है, तो 90 हो जाएगा। तो ई 10 अगर ई हो जाएगा 90 प्रतिशत कम है तो अरे 100 में 90 घटा देंगे 10 हो गया, इसीलिए अब कह रहा है ई 50 प्रतिशत कम है, यानी कि पहला वाला संख्या 50 प्रतिशत कम है, तो 50 घटा देंगे तो क्या हो जाएगा 50 प्रतिशत। बात को समझिए, वहां पर कह रहा है दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या की तुलना में इतना इतना कम है, तो तीसरा को मान लेंगे हमेशा सौ और उसमें घटाते चलेंगे। पचास अगर घटा दिए तो पहला संख्या पचास ही हो जाएगा, नब्बे घटा देंगे सौ में तो दस हो जाएगा। बस यहाँ तक यदि आप समझ गए दोस्तों तो आपका लगभग आधा दूर तक तो आप सॉल्व करें। लेकिन अब कहानी यही एगो फेरा है कि सर यहाँ पर कह रहा है दूसरी संख्या पहली संख्या के बराबर करना, यानी दूसरी संख्या को जो है पहली संख्या के बराबर करना, ये दोनों को बराबर करना। तो बराबर करने के लिए ये देखिए, यानी कि यहाँ बोला क्या दूसरी संख्या को पहली संख्या के बराबर करने के लिए कितना प्रतिशत बढ़ाना होगा, यानी दूसरा संख्या को कितना बढ़ाना होगा। तो सर निसंदेह आप यहाँ पे कर दिए, यानी एक लाइन करेंगे, आप घबराइए नहीं, एक लाइन करेंगे, ये देखिए यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों चालीस। कैसे, क्योंकि चालीस ही बढ़ाना होगा तब ना दोनों संख्या बराबर होगा। बोला क्या है कि दूसरी संख्या को पहली संख्या के बराबर करने के लिए कितना प्रतिशत बढ़ाना होगा, तो चालीस बढ़ाना होगा, क्योंकि चालीस बढ़ा देंगे और तो दस है तो चालीस दस पचास हो जाएगा, तभी तो बराबर होगा। और नीचे कौन लिखाएगा दोस्तों, तो दस निका लिखाएगा, और यहाँ पर गुना में क्या हो जाएगा दोस्तों सौ हो जाएगा। क्यों दस लिखाएगा, क्योंकि तुलना हो रहा है दूसरी संख्या को कितना प्रतिशत बढ़ाने के लिए, दूसरी का तुलना हुआ, इसीलिए नीचे बहुत सारा स्टूडेंट पचास लिखते हैं और अस्सी प्रतिशत करते हैं, जो कि सारा सर आपका गलत होगा। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखिए एक जीरो कटाएंगे तो आपका आंसर हो जाएगा चार सौ। बहुत सारा स्टूडेंट गलती किए थे और ना जाने पता नहीं कैसे कर रहे थे कि 400 प्रतिशत क्या हो जाएगा दोस्तों आंसर ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे सारे प्रश्न को अच्छे तरीके से। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों सही। तुलना जिसका होगा उसी को नीचे लिखा जाएगा। बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पर पचास नीचे लिखे और अस्सी प्रतिशत मार के एकदम खुशी खुशी रहते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो व्हाइट कलर में दिख रहा होगा सब्सक्राइब लिखा हुआ, उसको कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान दिख रहा होगा उसमें ऑल वाला सेलेक्ट कर दीजिए, ताकि जब भी video डालेंगे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। ओके दोस्तों, थैंक यू.